नमस्कार, आप देख रहे हैं kisan tak. मैं navdeepdahiya इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं मौसम को लेकर। जहाँ पर भारत में अगस्त के महीने में 255 मिलीमीटर बारिश होनी थी, वहाँ पर केवल एक सौ बासठ मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। आज तक के इतिहास में 1901 से लेकर 2023 तक इतनी कम वर्षा कभी भी नहीं देखने को मिली। सामान्य से माइनस छत्तीस प्रतिशत की डेफिशिएंसी जो है इस महीने बारिश में देखने को मिली है, जो कि आज तक कभी नहीं हुई। भारत के अलग अलग डिविजन्स की अगर बात की जाए तो सबसे कम बारिश दक्षिणी भारत में हुई, यानी सदर्न पेनिनसुला में, जहां पर माइनस सात प्रतिशत बारिश सामान्य से कम देखने को मिली। उसके बाद सेंट्रल इंडिया में माइनस फोर्टी सेवन प्रतिशत और उत्तर पश्चिमी भारत में माइनस सैंतीस प्रतिशत की कमी देखने को मिली है। माइनस छत्तीस प्रतिशत की कमी एज ए होल इंडिया में देखने को मिली। केवल उत्तर और उत्तर पूर्वी भारत के हिस्से ऐसे थे जहां सामान्य से थोड़ी सी अत्यधिक बारिश की गतिविधियां हुई, वो भी केवल दो प्रतिशत ही पॉजिटिव एनॉमली यहाँ पर देखने को मिली है। अब लगातार सूखा काफी सारे राज्यों को चपेट में ले रहा है और बारिश की गतिविधियां अभी तक तो सितंबर दो हो चुकी है, बढ़ोतरी कोई खास देखने को नहीं मिली है। अगर एक सीजनल रेनफॉल देखें जो कि एक जून से लेकर दो सितंबर के बीच में है, तो वो इस, इस प्रकार से दिखती है कि भारतवर्ष में माइनस ग्यारह प्रतिशत की कमी जो है पिछले तीन महीनों में बारिश की देखने को मिली है, जून, जुलाई, अगस्त और दो सितंबर के भी आंकड़े अगर देख लिए जाएं तो इसमें सबसे ज्यादा जो कमी है बारिश की वो उत्तर और उत्तर पूर्वी भारत में माइनस सत्रह प्रतिशत और सिमिलरली दक्षिणी पेनिनसुला में भी माइनस सत्रह प्रतिशत पर ही देखने को मिल रही है। सेंट्रल इंडिया में माइनस ग्यारह, नॉर्थ वेस्ट इंडिया क्योंकि जुलाई में जो है अच्छी बारिश हुई थी, जून में भी काफी ज्यादा बारिश हुई थी, पॉजिटिव नंबर्स पे है दो प्रतिशत पे, लेकिन अगस्त में जो है काफी कम बारिश के चलते राजस्थान के हिस्से, गुजरात में भी कुछ भागों में, हरियाणा, पंजाब में भी जो है सूखा इनके पश्चिमी इलाकों में जो है देखने को मिल रहा है। आने वाले दिनों में किस प्रकार से मौसम में बदलाव आने वाला है इस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले आज दो सितंबर को इस समय दोपहर के समय किस प्रकार से सैटेलाइट इमेजरी पर बादल बने हुए हैं, कहाँ मौसम शुष्क है, ये देख लेते हैं। तो लगभग पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली एनसीआर, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश के सभी हिस्सों में, महाराष्ट्र के भी उत्तरी भागों में, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार तक मौसम साफ और शुष्क दिखाई दे रहा है। यहाँ पर लगातार पश्चिमी हवाएं डोमिनेट कर रही है, यानी कि शुष्क हवाओं का जमावड़ा बना हुआ है, जिसके चलते बादलों का निर्माण तो हो ही नहीं रहा है। कोई भी weather सिस्टम इन इलाकों में इस समय पे एक्टिव नहीं है। साथ में अब धीरे-धीरे देखने को मिल रहा है कि जो पूर्वी एक्सिस होती है मॉनसून की, जो पूर्वी अक्षीय रेखा है, वो धीरे-धीरे एक्टिवेट हो रही है, यानी उत्तर पूर्वी भारत में बिहार के कुछ तराई वाले इलाकों में गरज चमक के बादल बन रहे हैं, झारखंड, पश्चिम बंगाल की तरफ बन रहे हैं। इसी के साथ कन्वर्जेंस जो कि दिन के समय में बनता है हीट जोन का, वो दक्षिण पेनिनसुला से होते हुए पूर्वी भारत की तरफ देखने को मिल रहा है, यानी कि दोपहर के समय उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटका और नीचे तमिलनाडु और केरला के हिस्सों में अच्छे गरज चमक के बादल आज भी बनते दिखाई देंगे। यही इलाका है जहां पर थोड़े बहुत बादल इस समय भी बने हुए हैं।
सुबह के समय पुणे और मुंबई के आसपास भी बारिश की गतिविधियाँ ज़रूर देखने को मिली हैं। इसका मतलब ये है कि मॉनसून अब धीरे धीरे एक्टिव होगा। हालाँकि ये गरज चमक के बादलों के साथ बरसात हुई थी। जनरली इन दिनों में जो है बिना गरज के साथ बारिश होती है, लेकिन एक रिवाइवल का जो है ज़रूर मौका देखने को मिल रहा है। अब आने वाले दिनों में खुशखबरी ये है कि पूर्वी और केंद्रीय भारत के हिस्सों में तो खासकर मॉनसून रिवाइव कर जाएगा, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में जिस चीज़ का इंतज़ार था, यानी कि कम दबाव क्षेत्र का, वो विकसित होने वाला है। ये एक अच्छी खबर है किसानों के लिए भी, और ये जैसे ही सिस्टम डेवलप होगा पाँच तारीख तक, ये आगे लगातार देखने को मिलेगा कि पश्चिम दिशा में बढ़ना शुरू हो जाएगा, यानी भारत के मुख्य भागों में बढ़ना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर पश्चिम बंगाल में देख सकते हैं कि बंगाल की खाड़ी में किस प्रकार से गरज चमक के बादल यहाँ पर विकसित हो रहे हैं। कन्वर्जेंस सारा मॉइस्चर इसी इलाके में इकट्ठा हो रहा है। धीरे धीरे ये इसका एक्सपेंशन हो जाना शुरू हो जाएगा, बढ़ोतरी होते हुए, और जैसे ही weather सिस्टम भारत की तरफ़ बढ़ना शुरू हो जाएगा, वो उड़ीसा, छत्तीसगढ़ होते हुए मध्य प्रदेश में अगले सप्ताह में जो है प्रवेश करना शुरू कर देगा, जिसके चलते बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होनी शुरू हो जाएगी। एक पूरा आकलन देखते हैं कि किस प्रकार से पूरे सप्ताह में बारिश कौन से राज्यों में देखने को मिलेगी और कितनी मात्रा में वो हो सकती है, क्या ये रिवाइवल होगा मॉनसून का, ये अभी भी सवाल है। तो इस प्रकार से देखते हैं आगे किस प्रकार मौसम रहने वाला है। तो जैसे कि हमने कहा, आने वाले सप्ताह यानी कि चार तारीख से लेकर लगभग 10 सितंबर के बीच में मॉनसून भारत में वापसी करेगा, रिवाइवल होगी, अच्छी बारिश की गतिविधियाँ होंगी, लेकिन वो भी कुछ एक राज्यों तक ही सीमित रहने की संभावनाएँ हैं। तो मॉडल्स जैसा कि इस समय इंडिकेट करें तो ये देखा देख, देखने को मिलेगा कि जिस प्रकार से बंगाल की खाड़ी से weather सिस्टम आगे बढ़ेगा, वो पूरी तरीके से उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के विदर्भ वाले क्षेत्रों को प्रभावित करेगा। यानी कि ये वाला जो हिस्सा है पूरा का पूरा, यहाँ पर काफी अच्छी बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेंगी। एक्यूमुलेशन लगभग 100 से लेकर 200 मिलीमीटर के बीच में पूरे सप्ताह का देखने को मिल रहा है, जो कि काफी अच्छी बारिश है अगर सितंबर के हिसाब से देखा जाए तो। लगभग उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों में पाँच तारीख से बारिश की गतिविधियाँ बढ़नी शुरू हो जाएँगी, जो कि 10 सितंबर तक जारी रहेंगी। और ये लगातार बारिश होगी, क्लाउड कवर भी काफी अच्छा होगा, यानी कि धूप नहीं निकला करेगी, तो जो प्रॉपर मॉनसून की बरसात होती है कुछ इसी प्रकार से इन राज्यों में देखने को मिलेगी। तो मॉनसून पूरी तरीके से, हालाँकि सामान्य से अत्यधिक बारिश अगले सप्ताह में इन राज्यों में देखने को मिल सकती है। इसके बाद पश्चिम बंगाल, झारखंड, पूर्वांचल यानी पूर्वी यूपी और केंद्रीय यूपी के हिस्सों में भी मॉनसून रिवाइव होगा, क्योंकि जैसे ही ये सिस्टम आगे बढ़ेगा मॉनसून एक्सिस भी एक्टिवेट होना शुरू हो जाएगी। कुछ एक पश्चिमी शिरा भी मॉनसून एक्सिस का एक्टिवेट होगा, जो कि यूपी और उत्तराखंड के हिस्सों से गुजर रहा होगा। यानी कि उत्तर प्रदेश में भी सामान्य बारिश के आसपास होने की संभावना है, जो कि छह तारीख से लेकर दस सितंबर के बीच में देखने को मिलेंगी। बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल में भी छह से लेकर दस तारीख के बीच में मध्यम बारिश या फिर कुछ स्थानों पर भारी बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। दक्षिणी पेनिनसुला में करंटली अभी बारिश की गतिविधियाँ जारी हैं।
तमिलनाडु के आसपास बारिश की गतिविधियों में कमी आने की संभावना है आने वाले सप्ताह में, क्योंकि जब भी कम दबाव क्षेत्र सेंट्रल इंडिया पर आता है तो सारा नमी की मात्रा इधर इकट्ठा होनी शुरू हो जाती है और ब्रेक इन monsoon कंडीशन इन इलाकों में जो है बननी शुरू हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिनों में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका में बारिश की गतिविधियों में वृद्धि होगी, लेकिन तमिलनाडु में इसकी घटने की संभावनाएँ हैं। इस दौरान तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका और महाराष्ट्र के अंदरूनी भाग, मध्य महाराष्ट्र और साथ में ये भी देखने को मिलेगा विदर्भ में अच्छी बारिश होगी, लगभग 50 से लेकर 150 मिलीमीटर के बीच में बारिश अगले सप्ताह देखने को मिलेंगी, जो ज़्यादातर 5 से लेकर 8 सितंबर के बीच में रहने वाली है। इसके बाद देखते हैं कि तट पे किस प्रकार से मौसम रहेगा, क्योंकि जैसे ही लो प्रेशर एरिया हाँ यहाँ पर बनता है, पुल इफेक्ट होना शुरू हो जाता है। पश्चिमी जो हवाएं होती हैं वो तट के आसपास घाट सेक्शन के ऊपर एक्टिव होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से ऑफशोर ट्रफ डेवलप हो जाती है। जैसे ही ऑफशोर ट्रफ डेवलप होती है तो सारी नमी की मात्रा घाट सेक्शन पे आगे टकराना शुरू कर देती है, जिसके चलते वेस्टर्न घाट जो पश्चिमी पहाड़ी इलाके हैं हमारे भारत के, यहाँ पर बारिश में एकदम से वृद्धि होनी शुरू होती है और साथ में कोस्टल इलाकों में बारिश शुरू हो जाती है। तो आने वाले सप्ताह में भारी बारिश की गतिविधियां केरला और कर्नाटका के तट वाले इलाकों में जरूर देखने को मिलेंगी। लगभग एक्यूमुलेशन जो है 250 से 500 मिलीमीटर के बीच में प्रोजेक्ट किया जा रहा है, जो जनरली घाट सेक्शन पे होता है। कोस्टल इलाकों में 100 से लेकर 300 मिलीमीटर के बीच में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। उसके बाद ऊपर चलते हैं तो गोवा, महाराष्ट्र, कोंकण वाले जो इलाके हैं यहाँ पर मुंबई तक अच्छी बारिश की गतिविधियां अगले सप्ताह वापसी करने वाली हैं। खासकर जन्माष्टमी के आसपास 7-8 तारीख के आसपास यहाँ पर अच्छी बारिश की गतिविधियां होंगी। लगभग एक्यूमुलेशन 50 से लेकर 150 मिलीमीटर के बीच में प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि इन इलाकों में बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। इसके बाद चलते हैं उन राज्यों की तरफ जहां पर बारिश गतिविधियों में कोई खास इजाफा नहीं होगा, लेकिन मौसम परिवर्तनशील होना शुरू हो जाएगा। 5-6 तारीख से जैसे ही लो प्रेशर एरिया अंदर बढ़ना शुरू हो जाएगा, उसी के साथ ये देखने को मिलेगा कि पश्चिमी एक्सेस जो है मॉनसून की वो भी टहलना शुरू हो जाएगी यूपी और उत्तराखंड के आसपास, जिसके चलते पूर्वी हवाएं जो हैं उत्तराखंड और यूपी तक तो आनी शुरू हो जाएंगी, कुछ एक दिल्ली एनसीआर, पूर्वी हरियाणा तक भी पहुंचनी शुरू हो जाएंगी। यानी 6, 7, 8 तारीख के आसपास दिल्ली एनसीआर, हरियाणा के पूर्वी राज्यों में, चंडीगढ़ और पंजाब के पूर्वी भागों में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं बन जाएंगी। लेकिन इन राज्यों के पश्चिमी सिरे यानी पश्चिमी पंजाब, हरियाणा, उत्तरी और उत्तर पश्चिमी राजस्थान के जो इलाके हैं यहाँ पर मौसम में कोई खास ज़्यादा बदलाव नहीं आएगा। पश्चिमी हवाएं यहाँ पर मौजूद रहने की संभावनाएं हैं। तो आने वाले सप्ताह में यहाँ पर मॉनसून रिवाइव होने की संभावनाएं काफ़ी कम प्रतीत हो रही हैं, यानी सूखाग्रस्त ये इलाके चलते ही रहेंगे। लेकिन 10 तारीख के बाद इन इलाकों में भी बारिश की गतिविधियां बढ़ने की संभावनाएं हैं। यानी कुल मिलाकर उत्तर भारत में सामान्य से कम बारिश अगले सप्ताह भी जारी रहेगी, यानी 10 सितंबर तक कोई बड़ी रिकवरी नहीं होगी। हालांकि उत्तराखंड और यूपी के इलाकों में जरूर बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेंगी। केंद्रीय और पूर्वी भारत में सबसे ज्यादा बारिश का इजाफा होगा। सामान्य से अत्यधिक बारिश की गतिविधियां इन्हीं इलाकों में देखने को मिलेंगे और काफ़ी अच्छी बारिश हो जाएगी, यानी कि पूरा मानसून रिवाइव होता दिखाई दे रहा है सितंबर में इन क्षेत्रों में। दक्षिण पेनिनसुला में जो है बारिश पिछले दिनों कुछ देखने को मिली है, लेकिन आने वाले सप्ताह में केवल तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका तक और केरला तक ये सीमित देखने को मिलेंगी। यहाँ पर भी सामान्य से अत्यधिक बारिश होने की संभावनाएं हैं, लेकिन तमिलनाडु के हिस्सों में बारिश की गतिविधियां कम होने की संभावनाएं प्रतीत हो रही हैं। महाराष्ट्र में भी देखने को मिलेगा कि विदर्भ, मध्य मराठवाड़ा के आसपास जो है ठीक ठाक बारिश हो जाएगी और कोंकण वाले इलाकों में भी अच्छी बारिश होगी, लेकिन गुजरात के आसपास देखने को मिलेगा कि राजस्थान, गुजरात, हरियाणा, पंजाब ये वाला जो एरिया है लगातार शुष्क ही बना रहेगा और यहाँ पर उमस भरी गर्मी परेशान करती रहेगी। फसलें यहाँ पर अभी भी प्रभावित रहेंगी, लेकिन एक स्कोप जो है लगभग केंद्रीय भारत के हिस्सों को ज़रूर मिलेगा कि रिवाइवल ऑफ मानसून हो जाए और यहाँ पर बारिश की गतिविधियों के चलते किसानों को एक वरदान ज़रूर मिलने वाला है। आगे भी इस प्रकार से विश्लेषण करते रहेंगे और आपको लेटेस्ट अपडेट जो है वीडियो द्वारा मिलती रहेंगी। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।